हेलो दोस्तों, नमस्कार। SMKC channel में मैं आप सभी लोगों का दिल से बहुत बहुत स्वागत करता हूं। सो दोस्तों, इस वीडियो को स्टार्ट करने से पहले आज के दिन का पहला वीडियो तो आप लोगों ने ज़रूर देखा होगा। FL India की अगर हम लोग बात करें, एक के बदले 5 SHARES की यहाँ पे घोषणा यहाँ पे हो चुकी है स्प्लिट की। सो लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, आप चाहो तो इस वीडियो को स्टडी कर सकते हो। फर्स्ट टाइम विजिट किया चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लेना and free stock market classes को भी सब्सक्राइब कर सकते हो। लिंक ऊपर आई बटन पे या नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। सो चलिए दोस्तों, फिलहाल इस वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। सो दोस्तों, अभी हम लोग आ चुके हैं हमारे नॉर्मल स्क्रीन के ऊपर एंड यहाँ पे हम लोग बात करने वाले 3 से 4 स्टॉक्स के बारे में। इन 3 से 4 स्टॉक्स की खासियत यह है दोस्तों कि ये बहुत ही छोटे स्टॉक्स है। छोटे मतलब SMALL CAP, MICRO CAP की हम लोग जो बात करते हैं ना, बहुत ही mid cap, small cap, micro cap, उस टाइप के ये कंपनीज है। मतलब हम कह सकते हैं कि जब इनमें तेज़ी आती है, गोली की रफ्तार की तरह ये स्टॉक हमें तेज़ी के साथ रिटर्न्स देते हुए देखने को मिल जाते हैं। हालांकि हमेशा इस बात को मैं स्पष्ट करता हूँ कि जितना तेज़ रिटर्न्स आपको मिलते हैं उतना ही ज़्यादा रिस्क भी उन स्टॉक्स में होती है। पर जैसे मैंने कहा कि हर एक किसी ने अपनी रिस्क टेकिंग एबिलिटी को समझना चाहिए, उसके मुताबिक आप चाहो तो यहाँ पे अपना फैसला यहाँ पे ले सकते हो। अगर आपको कम रिस्क लेना है तो ज़्यादा पूंजी मत लगाइए, थोड़ा बहुत स्टॉक्स खरीद सकते हो आप, एक दो स्टॉक खरीद के देख लेना, चेक कर लेना कि क्या वॉलेटिलिटी उस स्टॉक की आप लोगों को जम रही है कि या नहीं, क्योंकि इनिशियल स्टेज में इसकी दिक्कतें ज़रूर होती है। सो यहाँ पे हम लोग बात करने वाले 3 से 4 स्टॉक के बारे में। ये कोई मेरा रिकमेंडेशन नहीं है, बट येस इतना मैं ज़रूर कह सकता हूँ कि ये 4 क्वालिटी स्टॉक्स तो ज़रूर है। आज ये स्टॉक पॉपुलर ज़रूर है, कुछ समय पहले भी थे एंड भविष्य में भी यही स्टॉक आपको अच्छे खासे इनका नाम आप लोगों को बड़ा बनते हुए देखने को यहाँ पे ज़रूर मिलेगा। हालांकि हर चीज़ के लिए टाइम लगता है तो आपको टाइम भी देना पड़ेगा, ये भी आप लोगों को बात पता होनी चाहिए। सो सबसे पहला स्टॉक जो कि अभी अभी बाजार में हम लोग को आते हुए देखने को मिला है, ये मैं हाल ही में आप लोगों को बता चुका था कि इनिशियल स्टेज में हम लोगों ने इसमें निवेश नहीं किया था। जैसे ही नंबर सामने आ गए, लक्ष्मी ऑर्गेनिक मैंने आप लोगों को बता दिया, DISCLAIMER भी मैंने दिया था, अभी भी दे रहा हूँ। यस, मैंने इस शेयर में निवेश यहाँ पे किया हुआ है, मैंने किया है, इसलिए आप भी ब्लाइंडली करोगे, कल मुझे नुकसान हो गया तो आपको भी हो जाएगा, राइट। पर देखा गया तो कंपनी खराब नहीं, कंपनी अच्छा कर रही है, कंपनी के नंबर्स बहुत ही कमाल के थे जो हम लोगों ने यहाँ पे देख लिए थे एंड इसीलिए नंबर्स अच्छे आने के बाद कंपनी का शेयर हम लोगों को लगभग 15% से ज़्यादा तेज़ होते हुए देखने को मिला था एंड उस तेज़ी में भी मैंने उठा लिया था, क्योंकि ऑब्वियसली वो कंपनी अगर अच्छे नंबर दिखा रही तो वो फ्यूचर में भी भागेगी एंड वही होते हुए देखने को मिल रहा है। अभी ये कंपनी लगातार 5 दिन की बात करें तो 5%, एक महीने की बात करें तो 50% के आसपास रिटर्न्स हम लोग को मिलते हुए देखने को यहाँ पे मिल रहे हैं। सो बहुत ही कमाल की कंपनी है। हालांकि इनके मैनेजमेंट का एक गेस्चर मुझे बहुत ही अच्छा लगा, उन्होंने पहले ही बता दिया कि Q2 के नंबर इनके ख़राब आ सकते हैं, क्योंकि वहाँ पे हम लोगों को बाढ़ आती हुई देखने को मिली थी। अगर बात करें इनके जो प्लांट्स है जहाँ पे सिचुएटेड है, महाराष्ट्र में 2 जगह पे सिचुएटेड है, उन्होंने बताया था, वहाँ पे चिपलून करके है एंड रायगढ़ के प्लेस करके है उसी के आसपास देखने को मिलता है। सो वहाँ पे ज़बरदस्त बाढ़ आई थी और उसके चलते इनके प्लांट्स 28 दिन तक बंद थे, 20 से 28, मतलब एक महीना ही पकड़ लो। सो आप अंदाज़ा लगा सकते हो कि कितना बड़ा डैमेज आने वाले Q2 के नंबर्स में यहाँ पे होने वाला है। ये पहले उनके मैनेजमेंट ने ये बात स्पष्ट यहाँ पे कर दी, जो कि एक अच्छी बात भी ज़रूर है, राइट। सो हम कह सकते हैं कि Q2 के नंबर्स इनके थोड़े से खराब ही आने वाले हैं, ये पहले ही पकड़कर आप लोगों ने यहाँ पे चलना है। बट ओवरऑल कंपनी की अगर हम लोग बात करें, बहुत ही कमाल की कंपनी है। विदेश में भी एक्सपोर्ट करने के लिए इनका मैनेजमेंट बहुत ही ज़्यादा अगर देखा जाए तो विजनरी है एंड इसी के चलते ये स्टॉक हम लोगों को अभी अच्छा परफॉर्मेंस देते हुए देखने को यहाँ पे मिल रहा है। सो लक्ष्मी ऑर्गेनिक्स आप चाहो तो ज़रूर यहाँ पे फोकस में रख सकते हैं। हालांकि मैं अगेन कहना चाहूँगा ये रिस्की कैटेगरी में ही आएगा क्योंकि अभी अभी बाजार में आते हुए देखने को मिला है। कंपनी का मार्केट कैप भी देख लेना, मात्र 10,000 करोड़ का मार्केट कैप है। जितना तेज़ी से ऊपर गया है ना 50%, उतना तेज़ी से वो आराम से करेक्ट भी हो सकता है। बट उसके लिए मैं मेंटली प्रिपेयर्ड हूँ क्योंकि जैसे मैंने कहा मुझे कंपनी के नंबर अच्छे लगते हैं, तो फिर वो अप्स एंड डाउन्स वो ट्रेडर लोगों को जो खेल खेलना है खेलने दो, हम इन्वेस्टर लॉन्ग टर्म के लिए ज़रूर वहाँ पे होल्ड करके कंटिन्यू कर लेंगे। सो लक्ष्मी ऑर्गेनिक ये एक MID CAP क्वालिटी का स्टॉक है, आप लोग कह सकते हो, और अभी अभी बाजार में यहाँ पे आ चुका है। अभी अभी मतलब मैं इसका मैक्सिमम चार्ट पैटर्न भी अगर आपके सामने ओपन कर दूँ तो आप लोग देख सकते हो डबल तो पैसा हो चुका है। बट अभी अगर आप कहोगे तो ये देखिए 26 मार्च में ही हम लोग को शुरुआत होते हुए देखने को मिली थी। मार्च के बाद अप्रैल, मई, जून, जुलाई, अगस्त, हार्डली 5 महीना 6 महीना भी नहीं हुआ है। सो आप कह सकते हो कि भयंकर रिस्क है यहाँ पे, और अगर आपको रिस्क पसंद है तो ज़रूर आप इसके बारे में ज़रूर विचार यहाँ पे कर सकते हो। ब्लाइंडली फॉलो नहीं करना है, बट आप चाहो तो आने वाले नेक्स्ट 2 से 3 क्वार्टर भी इसके ऊपर फोकस रख सकते हो। कंपनी के फिलहाल के परफॉर्मेंस तो अच्छे नज़र यहाँ पे आ रहे हैं। अगर बात करें आज के दिन के परफॉर्मेंस की तो यहाँ पे 23-24% के बीच में डिलीवरीज देखने को यहाँ पे मिल रहे हैं। एंड प्लस अगर यहाँ पे देखा जाए 382 पे स्टॉक चल रहा है। 16 अगस्त की अगर हम लोग यहाँ पे बात करें तो आप देख सकते हैं 402 तक ये स्टॉक हमें जाते हुए देखने को मिला था। सो दोस्तों एक स्टॉक तो यहाँ पे हो चुका है लक्ष्मी ऑर्गेनिक। सेकंड अगर हम लोग बात करें तो आप सभी लोगों को पता है, इसके बारे में मैं ऑलरेडी जिक्र कर चुका था, यशो इंडस्ट्रीज। अगर देखा जाए तो इन 4 स्टॉक्स में से अभी हम लोग यहाँ पे 3 से 4 स्टॉक की बात करें उसमें सबसे ज़्यादा रिस्की यही लगता है यशो इंडस्ट्री। सिर्फ बॉम्बे स्टॉक एक्सचेंज के ऊपर है। कंपनी का बिजनेस अच्छा है, कंपनी के नंबर्स भी सॉलिड है। एंड अगेन सेम DISCLAIMER, देखा जाए तो सभी मेरे पास है, बट येस अभी भी यहाँ पे हाल ही में ही मैंने इसमें भी यहाँ पे माल उठाया था, इसमें भी बहुत ही अच्छा खासा प्रॉफिट मुझे यहाँ पे हो रहा है। हालांकि हमारा कोई टारगेट है 30, 40, 50% नहीं है, अच्छे खासे 100, 200, 300% से भी ज़्यादा रिटर्न्स हमें यहाँ पे निकलने, तो उसके लिए इसी तरीके से ये जो छोटे कंपनियाँ होती है, अभी ये कंपनी देख लेना, ये तो सबसे भयंकर है। मतलब मैं आपको कह सकता हूँ कि यहाँ पे आप लोगों का पैसा डूब भी सकता है। ऐसा क्यों? क्योंकि ये देखिए ये 1000 करोड़ का भी मार्केट कैप नहीं है इसका, बहुत छोटी कंपनी है। एंड अभी की बात नहीं, इसके पहले भी मैं इसके बारे में आपको बता चुका हूँ जब ये कंपनी लगभग 200-250 के आसपास थी। आज आप देख सकते हो यहाँ पे ये 650, 650, 650 के आसपास यहाँ पे हम लोग को चलते हुए देखने को यहाँ पे मिल रही है। अगर मैं इसके 6 महीने के रिटर्न्स की बात करूँ तो आप देख सकते हो 165% के रिटर्न्स है, राइट। एक साल की बात करूँ तो आप देख सकते हो लगभग 400% के रिटर्न है। मतलब आप अंदाज़ा लगा सकते हो, एक साल पहले ये सिर्फ 125 पे था, बीच में मैंने वीडियो भी बनाया था तभी भी 200 रुपये के आसपास हम लोगों ने तब से देखा था, एंड उसके बाद अभी आप लोग देख सकते हैं 600 का यहाँ पे हो चुका है। सो पैसा तो ऑलरेडी कमाल का बन चुका है यहाँ पे, बट स्टिल यहाँ पे जो एक्सपेक्टेशन है इस कंपनी से और भी बड़े हैं, ये भी कंपनी और भी अच्छा परफॉर्मेंस फ्यूचर में यहाँ पे दे सकती है। अगेन कह रहा हूँ, लक्ष्मी ऑर्गेनिक, यशो इंडस्ट्री, ये मैं कोई रिकमेंडेशन नहीं दे रहा, बट ये कंपनी पॉजिटिवली इसलिए कह रहा हूँ क्योंकि इनके नंबर्स अच्छे थे। अगर नंबर अच्छे नहीं है तो फिलहाल मैं उन कंपनीज के बारे में चर्चा यहाँ पे नहीं करूँगा। सो ये दो कंपनीज है, आप चाहो तो इनको यहाँ पे स्टडी कर सकते हो। अभी तीसरी कंपनी की बात करें, उसका नाम है HLE Glascoat. Yes, ये कंपनी भी मैं आप लोगों को इसके पहले भी बता चुका हूँ, बहुत ही सस्ते दाम पे था, तब से हम लोगों ने इस कंपनी को यहाँ पे देखा है। अगर मैं इसका आपको पुराना वीडियो दिखा दूँ तो यहाँ पे आप देख सकते हो लिंक ऊपर आई बटन पे, जहाँ पे मैंने बताया भी था कि ये कंपनी को अगर आप टाइम भी देते हो तो भविष्य में 10,000 तक भी जा सकता है। वक्त लगेगा उसके लिए, बट आप चाहो तो इस वीडियो में देख लेना, लिंक ऊपर दे दिया है कि उस वक्त ये किस दाम पे वहाँ पे चलता था एंड आज ये कहाँ से कहाँ यहाँ पे आ चुका है। 4000 का ये स्टॉक है। हालांकि अगेन सेम चीज़, अभी जो इसके पुराने शेयर होल्डर है वो यहाँ पे यूज टू हो चुके हैं, उनको पता है ये 4000 का है, वापस 3500 के आसपास आएगा, फिर सडनली 4500 का हो जाएगा, फिर वापस 4000 पे आएगा, फिर सडनली 5000 का हो जाएगा। सो इस तरीके की यहाँ पे मूवमेंट यहाँ पे चलती रहती है, क्योंकि ये भी अगर आप देखोगे दोस्तों तो एक SMALL CAP टाइप की ही कंपनी है, सिर्फ 5000 करोड़ का मार्केट कैप है। ये छोटे छोटे कंपनीज है, बट कंपनीज में दम ज़रूर है। सो आप लोग देख सकते हैं यहाँ पे कंपनी का मैक्सिमम परफॉर्मेंस आप बॉम्बे स्टॉक एक्सचेंज के ऊपर चेक कर सकते हो, वहाँ पे आप लोगों को कंपनी का पुराना डेटा पूरा चार्ट पैटर्न का यहाँ पे मिल जाएगा। सो ज़रूर HLE Glascoat को भी आप लोग मतलब इग्नोर मत करना। चलो यहाँ पे कमेंट सेक्शन में आप चाहो तो यहाँ पे बता सकते हो कि इस कंपनी का पुराना नाम यहाँ पे क्या था। सो ज़रूर नीचे कमेंट सेक्शन में यहाँ पे बता देना। वैसे तो देखा जाए तो स्क्रीन के ऊपर ही लिखा हुआ है, बट कोई बात नहीं, इतना तो एफर्ट्स आप चाहो तो कर सकते हो। सो HLE Glascoat की बात करें तो आप देख सकते हैं 29% की डिलीवरीज हम लोग को आज के दिन देखने को मिल रही है। एंड खास बात देखिए, 26 अगस्त आज ही के दिन कंपनी ने फ्रेश 52 वीक हाई भी लगाया। इनफैक्ट हम इसको ऑल टाइम हाई भी बोल सकते हैं। अगर आप में हिम्मत है तो ही इन कंपनीज के साथ जाना। मैं अगेन कह रहा हूँ, बहुत ही ईजिली यहाँ पे 20, 25, 30% का करेक्शन होता है। FL India में भी वही बात मैं ऑलरेडी बहुत सारे लोगों को बता चुका हूँ, बट जब करेक्शन होता है तो सडनली पैनिक वो करना वो शुरू कर देते हैं। वो स्टॉक्स खराब नहीं है, बट इस तरीके के अप्स एंड डाउन्स वहाँ पे चलते रहेंगे, क्योंकि जितना छोटे स्टॉक्स आप देखोगे उतना वो पेनफुल रहने वाला है, इतना आप लोगों को पता होना चाहिए। सो HLE Glascoat भी देखा गया तो बहुत ही कमाल का स्टॉक है। वॉलेटिलिटी ज़रूर रहेगी, भयंकर वॉलेटिलिटी रहेगी, तो उसके साथ डील करना आता है तो ज़रूर आप चाहो तो इस स्टॉक का भी विचार कर सकते हो। एंड फाइनल स्टॉक अगर कोई है तो वो है हिंदुस्तान फूड। यस, ये भी स्टॉक मैं आपको बहुत बार बता चुका हूँ, कमाल का स्टॉक है। हिंदुस्तान फूड की भी अगर हम लोग बात करें, ये भी अगर देखा जाए तो हज़ार उस इनफैक्ट उससे भी हम लोग को नीचे दाम पे यहाँ पे पहले देखने को यहाँ पे मिलता था, अभी तो ये और भी हम लोग को अच्छा परफॉर्मेंस देते हुए देखने को यहाँ पे मिल रहा है। सो बहुत ही कमाल का है, खास करके इसके क्लाइंट्स में बार बार इसका जिक्र हमेशा करते रहता हूँ। इसके क्लाइंट्स अगर आप चेक करोगे, विप्रो है, ITC है, बाटा है, राइट, उसी के साथ साथ टाटा भी है। ऐसे बहुत सारे दिग्गज दिग्गज क्लाइंट्स आप लोगों को इनके मिल जाएंगे। इमामी से लेकर हिंदुस्तान यूनिलीवर, डाबर जैसे सारे कॉम्पिटिटर भी अगर देखा जाए तो इसके साथ यहाँ पे जुड़े हुए हैं। सो हिंदुस्तान फूड भी देखा जाए तो कौन से टाइप की कंपनी है, तो ये देखिए सिर्फ 3000 करोड़ के आसपास का मार्केट कैप है। कितना छोटा है देखिए, 3.79। सो ये वॉलेटिलिटी रहेगी वो भयंकर रहेगी, बट कंपनी ख़राब नहीं है। अगर आप में हिम्मत है थोड़ा बहुत तो आप ज़रूर इन स्टॉक्स के बारे में यहाँ पे विचार कर सकते हो। हिंदुस्तान फूड की अगर हम लोग बात करें, यहाँ पे कोई अभी फिलहाल डिलीवरी पोजीशन नहीं, मतलब ये ASM list में यहाँ पे हो सकता है। ये उसी टाइप के स्टॉक्स है, ये जितने भी अभी आप लोगों को मैंने दिखा नहीं, कभी भी ASM list में आते रहते, क्योंकि इनमें वॉलेटिलिटी बहुत ही ज़्यादा रहती है। मतलब जब ये भागते हैं ना 200, 300, 400% इस तरीके की तेज़ी यहाँ पे बनती है। सो ज़रूर इस चीज़ का विचार आप लोग यहाँ पे कर सकते हो। अभी ये देखिए इसका 52 वीक हाई देख लेना, 2500 का इसका 52 वीक हाई है एंड अभी कितने पे चल रहा है देखिए 1800। स्टॉक खराब नहीं है, वो ऐसे ही चलेंगे। अगर इसलिए मैंने शुरुआत में ही कहा अगर वो वॉलेटिलिटी आप झेल सकते हो तो ही जाना इसमें, वरना रिटर्न्स के चक्कर में बहुत सारे लोग निवेश तो कर लेते हैं पर ये जो वॉलेटिलिटी है बाद में उनको बहुत महंगी पड़ जाती है। सो 2500 अभी कितने पे चल रहा है, 1800 पे। क्या स्टॉक खराब हो गया? खराब नहीं हो गया, ऐसे ही चलते हैं। भागेगा तो सीधा 100%, 200%, फिर बड़ी प्रॉफिट बुकिंग आती है, फिर ऐसे नीचे आता है ये। सो स्टॉक खराब नहीं है। अगेन कहना चाहूँगा दोस्तों, यहाँ पे आप विचार कर सकते हो, आप चाहो तो इन स्टॉक्स को। ये देखिए यहाँ पे कितने की अभी फिलहाल की प्रॉफिट बुकिंग अगर मैं यहाँ पे रफली भी बता दूँ, ये देखिए 21-22% बहुत ईजिली टूट जाता है, आराम से टूट जाता है। सो ये पॉइंट आप लोगों ने दिमाग में के ऊपर यहाँ पे फिट करके रखने चाहिए एंड उसके बाद ही आप लोग चाहो तो डिसीजन यहाँ पे ले सकते हो। पर देखा गया तो ये चारों के चारों क्वालिटी स्टॉक्स है, कोई ख़राब स्टॉक नहीं है, पर रिस्क यहाँ पे ज़रूर रहेगी, वॉलेटिलिटी ज़रूर रहेगी। सो आशा करता हूँ आप लोगों को वीडियो पसंद आया होगा, तो ज़रूर लाइक एंड शेयर भी कर देना। So that's it, thank you very much दोस्तों, we will be meeting our next video. तब तक के लिए बाय बाय।